मेरा नाम है विक्रम और आज मैं आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share, subscribe, bell icon and मेरे वीडियो को टॉप पर लेके जाइएगा। ये वीडियो आपको इतना पसंद आएगा कि आप लाइक ज़रूर करेंगे। तो मेरे वीडियो का आज का जो आप देख चुके हैं, थंबनेल देख के समझ चुके हैं कि क्या मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। जो आज का मैं जो वीडियो है जिस पे मैंने वीडियो बना रहा हूँ वो है Computer accessories. तो आज हम जिस चीज़ पे बात करने वाले वो है Computer accessories. तो मैं आपको लाइव मेरे पास Computer में आपको उसको खोल के दिखाऊंगा कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आती है और किस तरह वो काम करती है और किसका क्या काम है। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा लाइव दिखाने वाला हूँ। तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा टॉप पर लेके जाइए। और एक और बात, मेरा अभी न्यू चैनल एक और भी है जो मैं दो तीन दिन में आपको वीडियो पे बता दूंगा कि कौन कौन सा वीडियो मेरा न्यू यूट्यूब है चैनल्स। जो दूसरा जो यूट्यूब चैनल बनने वाला है वो व्लॉग पे मैं रोज़ का दिनचर्या बोलते हैं, जैसे कि हिंदी में रोज़ का व्लॉग्स बनाऊंगा। मैं आपको लिए हर तरह की कोशिश करना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो को लगातार रोज़ देखें और आपका सपोर्ट से ही मैं इस यूट्यूब को मैं पार करूँगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो मेरे वीडियो देखिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और अपने फ्रेंड को भी शेयर कीजिए। अगर मेरे वीडियो में आपको कुछ भी लगता है कि आपका वीडियो में ये कमी है और आपको लग रहा है कि हाँ इस टॉपिक में आप वीडियो बनाए, तो मैं आपकी ख्वाहिश ज़रूर पूरूँगा, ज़रूर पूरी करूँगा। तो let's go.
तो दोस्तों, मैंने आपसे वादा किया था कि मैं अपने Computer को, सीपीयू को ओपन करके मैं आपको बताऊंगा कि मेरे Computer में किस तरह का सिस्टम सेट हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि जो ये साइड में है ये दो Hard disc है और इसको ये आप देख सकते हैं कि ये, ये दो है, ये, ये और ये, ये दो Hard disc के है और दो मिनट और लाइट चले गए। ये साइड में जो लगी है ये Hard disc है और उसके साथ ये रेड कलर का वायर जो है ये साटा केबल है और जो उसके बाजू में जो, अ, येलो ऑरेंज रेड कलर के वायर है वो smps के है जो पावर के। और ये आप देख सकते हैं कि कूलिंग फ़ैन है। ये आप, आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये कूलिंग फ़ैन के नीचे प्रोसेसर लगा रहता है, जो कूलिंग फ़ैन पूरा ठंडा करना पड़ता है, नहीं तो प्रोसेसर गर्म हीटिंग हो जाता है। और उसके साथ में बाजू में जो आपको थोड़ी दिख रही होगी, क्लिप में दो क्लिप लगे ले साइड में ram लगे ली है, ये ram है और मेरी फोर जी बी ram है। और इसके साथ आप देख रहे थे एक सेल भी है जो पावर सेल कहते हैं। और ये मेरा कूलिंग कूलिंग फ़ैन है। और ये इस तरह का मेरा जो सिस्टम है और ये smps है, पावर smps. ये इस तरह का कुछ सेटअप है मेरा। तो और आगे बढ़ते हैं हम।
तो जो आज फर्स्ट देखना चाह रहे हैं तो ये आपको डिस, डिस्प्ले पे दिख रहा होगा कि ये है सीपीयू। सीपीयू सबसे मेन इम्पोर्टेंट होता है सीपीयू, जो Computer का दिमाग, Computer का दिमाग मतलब पूरा सीपीयू। सीपीयू के अंदर बहुत सी accessories आती है, तो इसकी accessories सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सीपीयू के अंदर फर्स्ट जो आता है, जो उसको बॉडी, जो Computer की जो सीपीयू की बॉडी होती है उसे हम कैबिनेट कहते हैं, जिसमें हम पूरी अपनी जो भी वगैरह जैसे कि बोर्ड वगैरह जो भी है जो हम फिट करके accessories को कंफर्म करके सीपीयू बनता है। और दूसरा जो है मेन इम्पोर्टेंट है वो है मदरबोर्ड, जो आपको पता है कि हर चीज़ में हम मदरबोर्ड की ज़रूरत है। मोबाइल वगैरह, टीवी वगैरह, कोई भी accessories में आपको जो भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है जिसमें छोटे या बड़ा, छोटा या बड़ा मदरबोर्ड होता ही है। उसके बाद आता है एक और जिसको बोलते हैं प्रोसेसर। ये प्रोसेसर क्या काम करता है कि इसको अगर इसको अब मदरबोर्ड में नहीं लगाएंगे तो अपना जो Computer है वो ओपन नहीं होगा, चालू नहीं होगा, क्योंकि प्रोसेसिंग, प्रोसेस होना भी ज़रूरी है। को, कोई भी चीज़ को प्रोसेस करना है, अगर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेस करना है तो हमें उस वीडियो को या किसी Computer को या किसी चीज़ को ओपन करने के लिए हमें प्रोसेसर की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो तीसरा मैं आपको बताने, बताने जा रहा हूँ वो है सबसे मेन इम्पोर्टेंट, वो है ram.
RAM मतलब उसमें बहुत सी आते हैं, कोई two G B, three G B, four G B, eight G B और अभी तो अल्ट्रा भी जी बी आ गई जो बहुत ही स्पीड में चलती है। तो बहुत ही अलग अलग computers में आते हैं। जो जो आपको डिस्प्ले पे दिख रहा है वो RAM, ये RAM आपको सबको पता है कि ये ये मोबाइल में भी आती है, बहुत Computer में सबसे ज़्यादा उपयोग में आती है। जा जितनी ज़्यादा RAM होगी two G B, four G, eight G B और अल्ट्रा जितनी ज़्यादा जी बी की RAM होगी उतनी ज़्यादा स्पीड देगा आपके Computer को। तो ये हुआ RAM के बारे में। और फिर आता है सबसे मेन इम्पोर्टेंट जो भी आपको बताने वाला हूँ वो है Hard disc. Hard disc एक ऐसी चीज़ है जो उसका मतलब सीपीयू का दिमाग बोले तो मतलब Hard disc. Hard disc में हमारी पूरी डेटा कंफर्ट होती है, पूरी डेटा हम उसके अंदर डालते हैं। हम कुछ भी प्रोग्रामिंग वगैरह कुछ भी इंस्टॉल करते तो हमारे पास Hard disc होना ज़रूरी है। ये Hard disc हमारे Computer की एक एक आइटम को अपनी सुरक्षित रखता है। अगर हम हमारा कुछ भी सिस्टम अगर ख़राब हो जाए तो हम उस Hard disc को दूसरे Computer में डाल के भी रन कर सकते हैं। और फिर छठा आता है आपका बहुत ही मेन, जिसे कहते हैं डीवीडी। डीवीडी ड्राइवर आपको सबको पता है कि प्रोग्रामिंग के लिए या कोई भी स्टूडियो वगैरह किसी भी बहुत सारे लोग डीवीडी ड्राइवर अगर नहीं होता तो नहीं कर सकते इंस्टॉल, डीवीडी कॉपी वगैरह सब बहुत कुछ करना पड़ता है। तो अगर डीवीडी ड्राइवर भी ना हो तो वो सिस्टम पर। उसके बाद आता है सातवां जो मेन इम्पोर्टेंट आता है उसको बोलते हैं हम main important power S N power S L power S M P मतलब Computer को, सीपीयू को पूरा पावर देना मतलब पावर एस एम। जो मदरबोर्ड पे और Hard disc में और डीवीडी ड्राइवर में और जितनी हम मतलब जिसमें पावर हमको देना है तो हम पावर सप्लाई Computer सीपीयू में होता है, जिसे हम smps कहते हैं, जिसके द्वारा हम smps के द्वारा हमारे मदरबोर्ड, Hard disc और डीवीडी ड्राइव अदरवाइज कोई जो भी पावर से चलता है उसे हम अपने सीपीयू में अगर बहुत से इंस्टॉल जैसे किया जा सकता है। कॉम सीपीयू एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम जितना हम कर सके उतना कम है। और फिर आठवां आपके लिए आ रहा है साटा केबल। जो साटा केबल आपको पता है जो Hard disc में लगी जाती है, जितने आपको बहुत सी दिखाई जाते हैं मदरबोर्ड के ऊपर लिखे आते हैं, जिस किसी किसी के दो आती है साटा केबल, किसी किसी के चार साटा केबल आती है। जो एक साटा केबल Hard disc में जाती है, एक डीवीडी ड्राइवर में जाती है, अदरवाइज जो भी ड्राइवर हम लगाते हैं उस पर जाती है। और नौवां जो आता है वो आपके लिए बहुत ही खास है, जिसमें हम एक्स्ट्रा लगा सकते हैं, हम अगर अपनी सीपीयू को और भी फास्ट करना है तो वो है ग्राफिक्स। अगर आपके Computer में सीपीयू में अगर आप मेन और ज़्यादा से ज़्यादा लोडिंग कुछ यूज़ करते हैं, गेमिंग अदरवाइज़ कुछ भी आपका बहुत ही ज़्यादा काम है, तो आपके Computer में ग्राफिक्स होना ज़रूरी है। ग्राफिक्स भी अलग-अलग तरह के आते हैं, eight G B, nine G B, बहुत से जी बी के आते हैं, अल्ट्रा वगैरह बहुत से ख़तरनाक ड्रैगन वगैरह बहुत से आ, वो क्या ग्राफिक्स आते हैं जिस पे हम Computer को और भी हैवी कर सकते हैं। आज तो गेमिंग के द्वारा बहुत ही अट्रैक्टिव का सीपीयू निकले हैं, तो मैं आपको वो भी दो तीन प्रोडक्ट मैं आपके डिस्प्ले डिस्प्ले पे रख दूंगा कि किस तरह किस किस तरह के सीपीयू निकले गेमिंग के। वैसे वैसे नॉर्मल अभी तो सिस्टम चेंज है तो बहुत से नए नए कोई भी सीपीयू का यूज़ नहीं कर रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लैपटॉप ले रहे हैं जो ट्रेवलिंग में यूज़ आता है, बट घर के लिए तो सीपीयू ही बेस्ट है। अभी जो मेन चीज़ है तो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो मेन है इम्पोर्टेंट है वो है क्या है, सॉरी, जो इम्पोर्टेंट है उसको बोलते हैं यूएसबी केबल्स। यूएसबी केबल जो अपना कैबिनेट होता है उसके साथ ही लगे ले आते हैं यूएसबी केबल और LED lights, reset button, power buttons वगैरह वगैरह सब और कैबिनेट के साथ ही आता है। उसे हम एसेसरीज से जाके मदरबोर्ड में जॉइंट लगाया जाता है और उसके साथ अदरवाइज़ अपने मदरबोर्ड में हम बहुत सी चीज़ लगा सकते हैं, जैसे कि स्पीकर। और मैन इम्पोर्टेंट बहुत ही रनिंग में सबसे इम्पोर्टेंट है उसके मदरबोर्ड में लगने वाला सेल। अगर आपके पास मदरबोर्ड में सेल नहीं लगा है तो भी आपका Computer नहीं चालू होगा। आप देख सकते हो मैं जो जो भी वीडियो में बता रहा हूँ वो हंड्रेड एंड वन परसेंट है, क्योंकि मैं पूरा एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ। मैं अभी जो Computer में चला रहा हूँ मेरा खुद का Computer मैंने खुद ने बनाया है, पूरा accessories मैनेज किया है और इसलिए मैं आपको पूरे एक एक स्टेप बताते जा रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन मिले तो आप भी घर पे बना सकते हैं। एक और भी लगता है वो सीपीयू में कूलिंग फ़ैन, वो भी मैन इम्पोर्टेंट है, उससे भी हम Computer accessories में हम शामिल करेंगे। तो जितना भी आपने ये सब देखा, ये सभी को जुड़ के एक जो सीपीयू Computer का निर्माण होता है उसे बोलते हैं Computer. पूरी accessories को जोड़ के हमारा दिमाग से आधा जो भी जिसके पास है वो Computer, जो हमारा काम बहुत ही सिंपल कर देता है। हर चीज़ में Computer, मशीनरी सभी जगह पे computers, computers, computers. तो तो इतना सब हम हम लगाते हैं अपने सीपीयू पे। ये हुए सब सीपीयू की accessories. उसके बाद आता है सेकंड नंबर पे आता है मॉनिटर। तो आपको मॉनिटर पता है कि जिसके द्वारा हम सीपीयू की पूरी डेटा वगैरह कुछ भी जो भी डिस्प्ले वगैरह जो भी हम देखते हैं तो हमें मॉनिटर के द्वारा देखे जाते हैं, जिसे हम टीवी भी कहते हैं। और मॉनिटर के साथ हम और भी एक्स्ट्रा ज़्यादा सीसीटीवी कैमरा वगैरह भी जोड़ सकते हैं, वो भी कर सकते हैं। तो मॉनिटर एक नॉर्मल सी चीज़ है। उसके साथ आता है कीबोर्ड, जो हमारी कीबोर्ड मतलब हमारी टाइपिंग पे आता है, जो हम लिखते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी हमारे कमांड के लिए यूज़ होता है कीबोर्ड वगैरह। तो आप ये नॉर्मल सी चीज़ें आपको सबको पता है। उसके बाद आता है माउस, जो माउस भी बहुत ही काम में आता है, वो भी जनरल चीज़ आपको सब पता है। तो उसके लिए मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो लंबा नहीं करूँगा। तो जो चीज़ नहीं पता उसके लिए मैं बोल रहा हूँ। उसके बाद ये हमारा सीपीयू तैयार होने के बाद अब आते ही प्रोग्रामिंग की बात। तो हम प्रोग्रामिंग किस तरह करेंगे, तो आपको भी पता है कि सबसे पहले हम हमारे पास जो भी otherwise bootable bootable pen drive या सीडी, हमारे पास जो भी हो बूटेबल विंडोज़, विंडो एक्सपी वगैरह, window seven, window eight, window ten वगैरह, आपके पास जो भी बूटेबल पेन ड्राइव या सीडी हो ड्राइवर, तो आप उसके द्वारा हम Computer को विंडोज़ डाल सकते हैं, प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। अदरवाइज़ उसके अंदर प्रोग्रामिंग करके विंडोज़ डाल के उसके अंदर और भी प्रोग्रामिंग डालने पड़ते हैं। वॉल्यूम का प्रोग्रामिंग, नेटवर्क प्रॉब्लम प्रोग्रामिंग मत और ये भी आप अदरवाइज़ आपकी जितनी भी काम की चीज़ें हैं, आपकी जितने भी आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो उसे डालना पड़ता है, क्योंकि Computer में ये सब नहीं आता। जब भी आप विंडोज़ इंस्टॉल करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा उसका मीडिया प्लेयर दे देगा, अदरवाइज़ आपको वीडियो प्लेयर यूज़ करना है तो वीएलसी वगैरह आपको प्रोग्रामिंग नहीं डालने पड़ेंगे। तो मैंने इतना सब कुछ बताया, तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए प्लीज़। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बता दूंगा कि इसमें किस किस तरह के पार्ट्स मिलते हैं और किस किस तरह के आइटम्स सीपीयू में डाले जाते हैं। तो अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, आपके भाई को सपोर्ट दीजिए। और आप देख रहे हैं कि मेरा बैकग्राउंड चेंज कैसे हुआ, तो अब मैं आज मैं राजस्थान में हूँ तो थोड़ा बैकग्राउंड चेंज लगेगा, तो मेरे बैकग्राउंड को देख कर, मेरे फेस को देख के ऐसा मत समझना कि बदल गया। नहीं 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 नहीं, मैं हूँ राजस्थान में, इसलिए राजस्थान में भी आपका भाई आपके लिए रेगुलर वीडियो बनाएगा। तो जय हिंद।